आदाब, इनकम, सेविंग्स, इन्वेस्टमेंट और डिजिटल इकोनॉमी पर बेस्ट खास प्रोग्राम लेकर हाजिर हूं मैं सूर्यकांत शर्मा। आज के इस खास प्रोग्राम में हम बात करेंगे बजट 2021 की और रीबिल्डिंग इंडिया की। बजट पर अपने ख्यालात का इजहार करते हुए प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि भारत कोरोना की लड़ाई में रिएक्टिव होने के बजाय हमेशा से ही प्रोएक्टिव रहा है, चाहे वो कोरोना के ज़माने में किए गए रिफॉर्म्स हों या फिर आत्मनिर्भर भारत का रिजोल्यूशन। इसी प्रोएक्टिवनेस को बढ़ाते हुए बजट 2021 में रिएक्टिविटी का कोई नामो निशान नहीं है। साथ ही हम एक्टिव पर भी नहीं अटके हैं और हमने इस बजट में प्रोएक्टिव बजट देकर देश के सामने प्रोएक्टिव होने का पैगाम दिया है। प्राइम मिनिस्टर के इस बजट के बारे में मजीद कहा है कि ये बजट तरक्की के लिए नई अपॉर्चुनिटीज़ का एक्सपेंशन, नौजवानों के लिए नए मौके फराहम कराने वाला, ह्यूमन रिसोर्स को नई सिमत देने वाला, बुनियादी ढांचे को तरक्की देने वाला और सेक्टर्स को फ़रोग देने वाला है। प्राइम मिनिस्टर के इन्हीं ऐलानात को डिटेल में समझने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं दो खास मेहमान, जाने माने Economist Prof. Amitabh Kundu और टैक्स गुरु के नाम पर मकबूल Economist और chartered accountant doctor Sharad Kohli. आप दोनों का हम अपने स्टूडियो में खैर मकदम करते हैं और बजट की इस चर्चा को आगे बढ़ाने से पहले हमारी कोशिश होगी कि हम आम आदमी के नज़रिए से इसको समझें कि क्या बजट है, क्या प्रोविज़न है और क्या हमारा अंदाज है। हमारे प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि हेल्थ सबसे इम्पॉर्टेंट है और इस बजट में इस पर सबसे ज़्यादा ध्यान दिया गया है। तो अमिताभ कुंडू साहब, जान है जहान है। कोविड नाइन्टीन ने हमें हेल्थ सेक्टर की इंपॉर्टेंस को इतना बताया है कि शायद जीवन के बाद अगर उसमें कोई चीज़ पहले इंपॉर्टेंट है तो वो है हेल्थ सेक्टर। तो क्या कहना चाहेंगे आप इस बारे?
सूर्यकांत जी, आपने सही कहा कि बजट निश्चित रूप से प्रोएक्टिव है। इसमें एक पर्सपेक्टिव है, इसमें एक हिस्टोरिसिटी, हिस्टोरिक बजट है।
जी।
हिस्टोरिक इस मामले में भी है, जैसा आपने कहा सूर्यकांत जी कि हेल्थ सेक्टर पर एक्सपेंडिचर को है दुगना से भी अधिक कर दिया गया है। इसके पहले मोरारजी देसाई ने बजट पेश किया था तिरसठ चौंसठ में, वो इमरजेंसी बजट थी चाइना एग्रेशन के बाद में।
जी।
उसमें डिफेंस एक्सपेंडिचर को, revenue expenditure and capital expenditure को मिला के 300% अधिक बढ़ाया गया था। लेकिन इस वक्त जो है सिचुएशन थोड़ा डिफरेंट है। अर्ली सिक्सटीज़ में हमारी इकोनॉमी का ग्रोथ रेट काफ़ी हाई था, हमारे सरप्लसेस थे, डेफिसिट फाइनेंसिंग की ज़रूरत नहीं पड़ रही थी उस समय, लेकिन इस इमरजेंसी के पीरियड में कैपिटल एक्सपेंडिचर को बहुत कम कर दिया गया। हमारे डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर जो थे 63, 64 के बाद में काफ़ी कम हुए। इसकी वजह से पाँच साल के बाद में थोड़ा रिसेशन आ गया था अर्ली सेवेंटीज़ में। अभी हालत यह है हमारी इतनी इकोनॉमी इतनी मजबूत नहीं है। कोरोना के पहले भी you know UPA to के बाद से भी थोड़ी सी स्लोनेस आ, आ रही थी, लेकिन एक चीज़ आप देखिए, कैपिटल एक्सपेंडिचर को कम नहीं किया गया है। ये एक बहुत बड़ा फर्क है। मुझे लगता है ये निश्चित रूप से एक साहसिक कदम है। अपीजमेंट के लिए हमने रेवेन्यू एक्सपेंडिचर बढ़ाने के लिए कोई you know tax के एग्जम्पशन नहीं दिए मिडिल क्लास को, लेकिन फिर भी कोई एक्स्ट्रा टैक्स भी नहीं लगाए गए। पेट्रोल प्राइसेस जो है उसको भी बढ़ने से रोका गया। तो मुझे लगता है कि इनडायरेक्ट टैक्सेस ऐसे हैं कि इन्फ्लेशन कंट्रोल में रहेगा डिस्पाइट ये हमारी जो डेफिसिट फाइनेंसिंग जो है वो बढ़ रहा है। लेकिन मुझे लगता है सबसे बड़ी बात जो इस बजट में है कि कैपिटल एक्सपेंडिचर को बढ़ाया गया है, इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया गया है, जिसकी वजह से सिर्फ मध्यम वर्ग नहीं, अक्सर हम लोग मध्यम वर्ग को ही आम आदमी समझ लेते हैं, जो घर में बैठ के कोरोना के पीरियड में काम कर रहे थे उन पर ज़्यादा फोकस न देके जो नौकरी खो चुके थे, जिनकी अनएम्प्लॉयमेंट रेट बहुत हाई हो गई थी, और पता है इस वक्त अनएम्प्लॉयमेंट बहुत हाई है, उसको ध्यान में रखते हुए जो इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट को बढ़ाया गया है, कैपिटल एक्सपेंडिचर को बढ़ाया गया है, मुझे लगता है इससे जो है लॉन्ग टर्म ग्रोथ हिट नहीं होगी, जो मोरारजी देसाई के उस बजट की वजह से हुआ था पाँच साल के बाद।
जी, जी
मुझे लगता है ये जो है थोड़ी सी दूरदर्शिता दिखाती है।
जी। तो यहीं से एक बात और भी कायम होती है, वो ये कि हमारे आजकल के थिंक टैंक ने जो राजनीतिक इच्छा शक्ति दिखाई है, पॉलिटिकल विल दिखाई है कि कॉमन पर्सन जो है वो हमारे फोकस में है। और यहीं से हम चलते हैं डॉक्टर शरद कोहली की तरफ। डॉक्टर साहब, हमारे पास दुनिया के क्वालिटी और क्वांटिटी के बेस्ट डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिकल फोर्सेस भी हमारे हैं, तो क्या ये कहीं जो हेल्थ सेक्टर को हमने इंपॉर्टेंस दी है और दी भी जानी चाहिए थी, तो कहीं ये हमें मेडिकल सुपर पावर बनाने की कवायद की तरफ तो नहीं जा रहा है?
जी हाँ, हम बल्कि मैं ये कहूँगा सूर्यकांत जी के मेडिकल सुपर पावर तो हम बनाने की तरफ क्या, हम करीब करीब बन ही चुके हैं। कैसे बन चुके हैं? आज सारी दुनिया कोविड की वैक्सीन भारत से मंगा रही है, और ऐसे में जब यूरोप में आप देखें कि देशों में झगड़ा चल रहा है वैक्सीन के पीछे, भारत आज इतना दरिया दिली दिखाकर उस वैक्सीन को अपने पड़ोसी देशों के पास ना केवल भेज रहा है, बल्कि देश के अंदर भी बहुत तेज़ी से टीकाकरण का प्रोग्राम चल रहा है। और भारत को दुनिया की फार्मेसी कहते हैं। जो दवाइयाँ यहाँ बनती हैं, आज कितनी ही दवाइयाँ भारत की एफडीए, जो अमेरिका की सबसे बड़ी ड्रग एजेंसी है, फूड एंड ड्रग एजेंसी बोलते हैं, उसमें वो दवाइयाँ अप्रूव हो जाती हैं, वहाँ इस्तेमाल की जाती हैं। तो मैं समझता हूँ जो चौरानवे हज़ार करोड़ से बढ़ा के दुगना करके दो लाख बीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा जो मेडिकल पर खर्चा, जिसमें पैंतीस हज़ार करोड़ तो सिर्फ कोविड वैक्सीन का है, और उसके अलावा अगर हम देखें तो पोषण एक प्रधानमंत्री जी ने नई स्कीम लॉन्च करी है जिसके अंदर न्यूट्रिशन है, नए अस्पताल सेट करना है, डॉक्टर्स को और सुविधाएं देना है, कोविड से रिलेटेड चाहे वो पीपी किट्स हों चाहे मास्क हो। तो मैं सब समझता हूं एक चौतरफा ग्रोथ जो है आपको फार्मास्यूटिकल हेल्थ सेक्टर में दिखाई दे रही है। और ये देश को मैं समझ रहा हूं कि आने वाले वक्त में मुझे लगता है कि पूरी दुनिया भारत को एक हॉस्पिटल की तरह, एक हॉस्पिटल मेरा मतलब है कि ये नहीं कि बीमार होंगे तो सोचेंगे, पर लोग अपने मेडिकल टूरिज्म यहाँ शुरू पहले ही हम जाने जाता था, और ये मेडिकल टूरिज्म को और बढ़ावा देगा।
जी, मेडिकल टूरिज्म इसको हम कह सकते हैं। जी
तो आपने जो मेडिकल सुपर पावर वर्ड का इस्तेमाल किया है, मैं समझता हूं ये बिल्कुल बिल्कुल सही है।
जी,
और ये हम बहुत जल्द आप, और ये बहुत दूर नहीं है, मुझे लग रहा है अगले दो तीन साल में अगर ये वैक्सीनेशन का प्रोग्राम भारत के कंधों पर चलता रहा तो आपको ये सुपर पावर बहुत जल्द बनती दिखेगी।
क्या बात है। और यहीं से हम चलते हैं डॉक्टर कुंडू के पास कि हमारे प्रधानमंत्री जी ने हेल्थ को जो इम्पोर्टेंस दी और उसके साथ साथ हमारी जो देश की महिलाएं हैं, वुमेन है, चाइल्ड है, उस पर भी एक वात्सल्य मिशन अभी लागू किया है। तो कितनी कारगर है ये योजना और कितनी आगे तक ये जाएगी, क्योंकि इसमें सैनिटेशन है, इसमें हमारे बच्चों का वेलफेयर है, इसमें हमारी महिलाओं को वर्किंग फोर्स, क्योंकि हमारे देश की इकोनॉमी की एक मजबूत हिस्सा है वुमेन पावर, वुमेन एम्पावरमेंट, और ज़्यादातर वो हिस्सा हमारे घरों में खप जाता है। तो वात्सल्य मिशन इसमें क्या कितना कारगर साबित होगा?
ये सही कह रहे हैं आप कि निर्मला जी ने भी कहा और प्रधानमंत्री जी भी इस पर जोर दिया कि स्वास्थ्य का मतलब सिर्फ स्वास्थ्य ही नहीं, उसके साथ में न्यूट्रिशन को भी जोड़ना है, पानी को जोड़ना है, सैनिटेशन को जोड़ना है। एक लार्जर कॉन्टेक्स्ट में हेल्थ को रखा गया है, जो मुझे लगता है बहुत ही सही कदम है। लेकिन सबसे अच्छी बात मुझे जो हेल्थ बजट के बारे में लगी वो ये है कि सिर्फ मेडिकल एक्सपेंडिचर जो कर रहे हैं उसमें टैक्स एग्जेम्पशन दिया जाए, एटीसी या एटीडी में मेडिकल एक्सपेंडिचर जो इंश्योरेंस उसका लिमिट को बढ़ाया जाए, ये तो नहीं किया, क्योंकि मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं से पैसा तो लाना है आपको।
हाँ, कौन
अगर आपने बहुत ज़्यादा एग्जेम्पशन दे दिए हुए थे तो आपका तो वो पैसा नहीं होते जो ग्रास रूट लेवल पे मेडिकल इंस्टीट्यूशन को स्ट्रेंथन करने के लिए ज़रूरत है। प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि वेलनेस सेंटर पर हमारे एक्सपेंडिचर होंगे, rural health mission, urban health mission जो आम आदमी तक पहुंचेगी उसमें स्ट्रेंथन करने की बात की गई है। मैं जानता हूं कि कोरोना के पीरियड में कुछ लोग हैं जिनको कोरोना की वजह से चार पाँच लाख दस लाख भी खर्चा करने पड़े, लेकिन उनके बारे में सोचिए जिनके पास दो हज़ार रुपये न रहने की वजह से डेथ हो गई।
जी।
मुझे लगता है उस पर ध्यान दिया गया है। इस हेल्थ बजट में जो ग्रास रूट लेवल के जो हेल्थ इंस्टीट्यूशंस हैं उनको मजबूत बनाने की बात की गई है। सिर्फ मिडिल क्लास के लिए एग्जेम्पशन दे के उनको कवर करना, ये मुझे लगता है इस वक्त जो है मिडिल क्लास के पास काफी सेविंग है। आठ महीने का जो फोर्स सेविंग हुआ है ना, उसकी वजह से अभी एक्सपेंडिचर बढ़ेंगे। इकोनॉमी जो है अगले चार पांच क्वार्टर में ग्यारह प्रतिशत ग्रोथ रेट जो प्रोजेक्ट किया गया है बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि वैसे ही इकोनॉमी सात परसेंट नीचे गई है, मतलब चार परसेंट अगर उन्नीस बीस की तुलना में अगर ग्रोथ हो जाए तो हमारे ग्यारह परसेंट हो जाएगी।
जी। जी।
ये प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम ये है लॉन्ग टर्म सस्टेनेंस की, और उसके लिए जो कैपिटल एक्सपेंडिचर और इंफ्रास्ट्रक्चर एक्सपेंडिचर किया है जिससे रोजगार बढ़ेगा, जिससे आमदनी बढ़ेगी गरीब तबके पे, वो मुझे लगता है सबसे अच्छी बात है।
जी। अच्छा कोहली साहब, यहीं से हम चलते हैं। हमारे प्रधानमंत्री जी ने ये भी कहा कि किसान और गांव उनके बजट में, बजट के दिल के करीब हैं। माफ़ कीजिएगा, मैं इसे थोड़ा सा आ, बात को कह के कह रहा हूँ। ओवरऑल लबो लबाब ये है कि किसान और गांव इस बजट के फोकस में हैं और एग्रीकल्चर सेक्टर को भी बेहद इंपॉर्टेंस दी गई है। जैसे अभी ई नाम में एक हज़ार मंडियों को जोड़ा, नए एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स को जोड़ा, तो क्या संदेश जाता है एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए?
सूर्यकांत जी, आपने एक ऐसी रग पे हाथ रख दिया जो आजकल बहुत चर्चा में है।
जी।
और मुझे लग रहा है कि किसानों की जब नाराज़गी होती है किसी बात को लेके, तो वो उनकी जैसे बच्चा अपने पिता से नाराज़ हो जाता है तो वो असल में नाराज़ नहीं होता है, वो केवल उसकी दिल मांगे मोर वाली बात होती है। तो मैं समझता हूं हमारे जैसे देश में कोई भी वजीर खजाना कभी भी किसानी को नज़रअंदाज नहीं कर सकता।
जी। जी।
क्यों नहीं कर सकता? क्योंकि 60 से 70 परसेंट यहाँ की जो आबादी है वो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से आपके कृषि क्षेत्र पर आधारित है। और वही हमने इस बजट में देखा, साढ़े सोलह लाख करोड़ किसान क्रेडिट के लिए ईयर मार्क कर दिया गया। एक हजार मंडियों को, अभी हमने मंडियों की बहुत चर्चा सुन रहे हैं हाल में, हम उस विषय पे नहीं जाते, वो हमारा विषय भी नहीं है, पर इन मंडियों को ई नाम से जोड़ने का क्या मतलब है कि किसानों को जो बाजार चाहिए, किसानों को जो उनके उत्पाद के लिए, उनके प्रोडक्ट के लिए मार्केट चाहिए, वो मार्केट आपको एक डिजिटल प्लेटफॉर्म पर ई नाम के जरिए मिलती है।
जी। जी। जी।
और मैं समझता हूं ज्यों-ज्यों ये मंडियां, आज पौने दो करोड़ किसान इसके ई नाम के अंतर्गत एनरोल किए जा चुके हैं, और मैं समझता हूं ज्यों-ज्यों ये गिनती बढ़ेगी आप देखेंगे कि ये जो मंडियों पर किसानों को लेके चिंता होती है, उस पर उस पर जो डिपेंडेंस है वो धीरे धीरे कम होती जाएगी और आहिस्ता आहिस्ता ज्यों ज्यों किसानों के हाथ में मोबाइल फ़ोन, गांव में कंप्यूटर्स और उनके बच्चे आगे पढ़ लिख के निकलेंगे, मुझे लग रहा है वो उनको कहेंगे कि आप पिताजी आपको अब, माताजी आपको अब मंडी जाने की जरूरत नहीं, लाइए आप मेरे हाथ में फ़ोन दीजिए, मैं इस फसल को अभी फ़ोन पर बेच देता हूं या मैं इसका ग्राहक ढूंढ लेता हूं।
जी।
तो मुझे लग रहा है कि ये जो मुहिम है सरकार की किसानों को, चाहे एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़ाने की है, और देखिए गांव में कोल्ड स्टोरेज हो गई, इरिगेशन फैसिलिटीज हो गई, ड्रिप इरिगेशन फैसिलिटीज हो गई, खाद की उपलब्धि हो गई, बीजों की उपलब्धि हो गई। मैं समझता हूं ये सारी चीजें मिला के एक नए किस्म का कृषि क्षेत्र निकल के आएगा। सिर्फ जरूरत क्या है कि किसानों को और किसानी को थोड़ा सा सब्र चाहिए, क्योंकि अब दिल्ली दूर नहीं है।
क्या बात है। अच्छा, यहीं से हम चलते हैं। एक आ, सारे Economist जितने हैं, फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हैं, सब कह रहे हैं कि इकोनॉमी ने कॉन्ट्रैक्ट किया और फिर बाउंस बैक हुआ, जिसे हम वी शेप्ड रिकवरी कहते हैं। ये क्या है? और एग्रीकल्चर सेक्टर जो कि कोविड में भी 3.4 परसेंट बढ़ा है, तो आप एक Economist की दृष्टि से इस वी शेप्ड इकोनॉमी रिकवरी को कैसे देखते हैं और एग्रीकल्चर क्या उसकी फिर से एक रीढ़ की हड्डी बनेगी?
देखिए, वी शेप का पहला हिस्सा है जब हमारी इकोनॉमी नीचे गिर रही थी, तेईस चौबीस परसेंट की गिरावट आई, फिर सात आठ परसेंट की गिरावट आई।
जी।
इस वक्त हम लोग वी के नीचे बॉटम पर हैं कि ग्रोथ रेट नेगेटिव नहीं है।
जी।
तीसरा क्वार्टर जो अक्टूबर दिसंबर में था, वहाँ ग्रोथ रेट जो है 0.3 परसेंट पॉजिटिव है और इस बार भी जनवरी मार्च का भी वो पॉजिटिव होने वाला है। लेकिन अब अगले साल में निश्चित रूप से रिकवरी होगी, क्योंकि एकदम रॉक बॉटम पे आ चुका है, सात परसेंट पिछले साल की तुलना में नीचे है। लेकिन एक समस्या यह है जो कही जा रही है कि वी शेप के साथ एक के शेप भी हो सकता है। के शेप का मतलब यह है कि इनइक्वालिटी बढ़ेगी, कुछ लोग ऊपर जाएंगे, कुछ लोग नीचे जाएंगे। मुझे लगता है कि कोविड का पहला इंपैक्ट तो पड़ा था, डिस्पाइट सरकार के बहुत कोशिशों के बावजूद भी, मैं जैसे मैंने बताया, इन असमान विषमता बढ़ी थी। तो अब जो है मिडिल क्लास के पास परचेजिंग पावर है। इनइक्वालिटी को ध्यान में रखते हुए मुझे लगता है सरकार ने कदम उठाए हैं, पब्लिक एक्सपेंडिचर को बढ़ाया। क्योंकि कृषि की बात की, सूर्यकांत जी मुझे एक मिनट समझ दीजिए। कृषि के बारे में मुझे लगता है कोहली साहब दो प्रॉब्लम्स हैं। एक तो यह है सरप्लस की, हमारे व्हीट सरप्लस जो है 10 मिलियन टन एक्स्ट्रा हर साल प्रोड्यूस कर रहे हैं, हम उसको स्टोर करते हैं। एक लाख चालीस हजार जो है हमारा एफसीआई का सब्सिडी है, फर्टिलाइजर का सब्सिडी है, इलेक्ट्रिसिटी का सब्सिडी है, उससे हमें हटना पड़ेगा। ग्लोबल मार्केट के अनुसार हमें प्रोडक्शन पैटर्न को बदलना पड़ेगा, प्राइसेस से लिंकअप करना पड़ेगा, डाइवर्सिफिकेशन चाहिए ही, गेहूं का प्रोडक्शन जो सरप्लस है उसको कम करना पड़ेगा। दूसरा जो है डेफिसिट की बात है, मुझे लगता है ट्रस्ट डेफिसिट है।
जी।
ये जो कम्युनिकेशन का कहीं गैप हो रहा है कि इतना कदम उठाने के बाद जब निर्मला सीतारमन जी ने बताया पैंतीस हजार करोड़ का वीट का प्रोक्योरमेंट हो रहा था, अभी पचहत्तर हजार का करोड़ हो गया।
जी।
मैंने चेक किया, स्टैटिस्टिक्स बिल्कुल सही है, लेकिन ये पहुंच क्यों नहीं पा रहा है? मुझे लगता है ये इंफ्रास्ट्रक्चर में वृद्धि हो रही है, किसानों को फायदा होगा। इसको बताने के साथ साथ अगर एक रोड मैप बताया जाता, जिस तरह कोहली साहब ने कहा, you know digital marketing होगी, you know अगर वेयर हाउसेज बढ़ेंगे, मॉडर्नाइजेशन होगा, मार्केट का एक्सपोजर तो चाहिए, लेकिन मार्केट में सशक्तिकरण भी चाहिए इन फार्मर्स की।
जी। जी।
इसके लिए सरकार ने कार्यक्रम बनाया है कि पीएसी, जो एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन कोऑपरेटिव्स को हम you know ये कोऑपरेटिव्स को हम प्रोडक्शन में डालेंगे, उनको हम खरीदने के लिए एम्पावरमेंट करेंगे, ताकि जो प्राइवेट सेक्टर जो खतरा है, ये लोग शेर की तरह बैठे हैं, बड़े बड़े कैपिटलिस्ट हमें खा जाएंगे, वो ना हो। क्योंकि हम सशक्तिकरण अगर करेंगे, अगर हम फार्मर्स प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशन को सशक्तिकरण करेंगे, दस हज़ार बनाने की बात है, तो निश्चित रूप से फार्मर्स को बेनिफिट मिल पाएगा।
जी हाँ।
ये ओपनिंग अप, ये ट्रांसफॉर्मेशन होगा प्रोडक्शन पैटर्न का, प्राइवेटाइजेशन के साथ में, उसका पूरा बेनिफिट मिल पाएगा अगर हम सशक्तिकरण करें। उसका अगर रोड मैप क्लियरली बताया गया होता, न तो बजट में ही नहीं, बजट के आसपास भी, मुझे लगता है ये ट्रस्ट डेफिसिट जो है फार्मिंग लीडर के साथ में, वो शायद नहीं रहता।
अब मैं अगर इसमें आप मुझे इजाज़त दें और मैं कुछ जोड़ना चाहूँ जो कुंडू साहब ने कहा।
जी, आप इसमें कुछ जोड़ना चाहें। जी
देखिए, जो ट्रस्ट डेफिसिट की बात आपने करी, उसमें आ, होता क्या है कि जब पीछे जो सरकार अच्छी मंशा से और अच्छी इंटेंट से कोई चीज़ निकालती है, उसके पीछे जब राजनीति चल पड़ती है तो वो कहीं कम्युनिकेशन गैप खड़ी कर देती है। एक तो मैं ये कारण मानता हूँ। दूसरा कारण मैं मानता हूँ कि जैसे जैसे जब इतना बड़ा हमारा देश है, सरकार जो भी स्कीम निकालती है उसको दूर दराज के इलाकों में पहुंचने में वक्त लगता है। और क्योंकि हमारे किसान भाई थोड़ा देश से, मैं ये तो नहीं कहता कि कटे हुए हैं, पर जहां से नीतियां पॉलिसियां बनती हैं वहां से थोड़ा वक्त लगता है पहुंचते पहुंचते, जब तक उनको समझ में आता है। जितनी रफ्तार से हम और आप कुंडू साहब समझ जाते हैं, शायद उतनी रफ्तार से हमारे जो किसान भाई बहन हैं वो नहीं समझ पाते। वो वक्त जब जैसे ही बीतेगा, तभी मैंने कहा दिल्ली दूर नहीं है, क्योंकि क्योंकि जैसे ही वो आ, आ, सारी स्कीम्स उन तक पहुंचेंगी, अपने आप आप देखेंगे बदलाव, क्योंकि अच्छी चीज अच्छी ही रहती है।
जी।
उसको सिर्फ आपको जब समझ में आ जाए तो बात अलग है, आपको जब तक नहीं समझ में आई आपके लिए शायद अच्छी नहीं है, पर जैसे ही समझ आएगा तो मुझे लग रहा है कि उसमें बदलाव आप देखना शुरू कर देंगे।
कोहली साहब, एक और बात आती है कि अभी मोहतरमा हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर मैडम निर्मला सीतारमन ने भी एक बात कही कि हमने प्रोएक्टिव काम किए, चीज़ों को समझा, हमारी रिसेप्टिविटी बेहतर थी और हमने उसका रिस्पॉन्स में कन्वर्ट किया, रिएक्टिवनेस नहीं रखी, प्रोएक्टिवनेस रखी, उससे पहले रिस्पॉन्सिवनेस रही। जैसे आ, हमारे ये छोटे जो एमएसएमईज हैं, उनका कहना था केवल दो टेस्टिंग लैब्स थी, मास्किंग का कोई अता पता नहीं था मास्क मेकिंग का, और अब 200 के आसपास हमारी टेस्टिंग लैब हैं। अमेरिका जैसे देश को हमने पीछे छोड़ दिया ईश्वर की कृपा से अपने पूरे अंदाज में। तो मैं ये कहता हूं कि जो एमएसएमई है, जिसको इकोनॉमिक ग्रोथ इंजन कहा जा रहा है, उसके लिए कितने कैसे प्रोविजन किए गए हैं? आपको क्या लगता है कि ये सेक्टर जो हमारा है एमएसएमई और स्टार्टअप्स?
देखिए, बहुत अच्छी आपने बात छेड़ी। एमएसएमईज अब तो सूर्यकांत जी करीब करीब निन्यानवे प्रतिशत जो बिजनेसेस हैं इस देश में वो एमएसएमई सेक्टर से आते हैं और करीब करीब 12-13 करोड़ लोगों को रोजगार ये एमएसएमई देता है।
जी।
और अगर मैं जीडीपी की बात करूं तो करीब करीब 30% जीडीपी का योगदान, कंट्रीब्यूशन इस एमएसएमई से आता है। तो इस एमएसएमई को तो कभी भी दरकिनार नहीं किया जा सकता। और अभी आपने देखा 15-16 हजार करोड़ का अभी भी इस बजट में प्रोविजन किया गया एमएसएमई को अलग अलग किस्म से फायदा पहुंचाने का। और हमने आपने जो पांच छोटे बजट हमने देखे कोरोना काल में, मिनी बजट, हम मुझे याद है हम और आप और कुंडू साहब भी उसमें इकट्ठे थे, आत्मनिर्भर अभियान के अंतर्गत जो आए जो ये बजट, उन बजट्स में हमने देखा कि एमएसएमईज के लिए 3 लाख करोड़ का एक बहुत बड़ा पैकेज उनको फिर से अपने पैरों पर खड़ा करने के लिए लाया गया, क्योंकि देखा गया कि एमएसएमईज बंद हो गई, उनका रोज उनका कामकाज रुक गया, फैक्ट्रियां बंद हो गई, छोटे बिजनेसेस बंद हो गए, उनके जो वर्कर्स थे छोड़ के गांव चले गए, मशीनें चल रही थी बंद हो गई, तो उनको दोबारा से उनको शुरू करने में जो दिक्कत आई उसके लिए वो 3 लाख करोड़ का ये जो लोन का पैकेज निकाला गया।
जी, मिनी बजट जिनको कहा जाए, प्राइम मिनिस्टर ने कहा। जी। जी।
और हमने देखा कि उसको दोनों हाथों से, खुले हाथों से एमएसएमईज ने एक्सेप्ट किया, उनका फायदा उठाया। और आज मुझे ये बताते हुए फक्र होता है कि आज वो एमएसएमईज वापस ट्रैक पे आ गई। जो बेरोजगारी की दर कोरोना में, मैं खुद बेरोजगारी को बहुत नजदीक से ट्रैक करता हूं, 30% तक चली गई थी, आज वो घट के फिर वापस 8-9% पे आ गए। ये क्या बताता है कि लोग गांव से वापस आए, उनको नौकरियां मिली। ठीक है, हो सकता है आपकी तनख्वाह पहले जितनी ना मिली हो, हो सकता है आपको नौकरी ए जगह नहीं बी जगह मिल गई हो, पर आपको कामकाज वापस मिला है।
जी।
देखिए सूर्यकांत जी, परफेक्शन तो कभी कहीं नहीं होता है।
जी हाँ।
कोई अगर परफेक्शन ढूंढ रहा है तो मैं समझता हूं वो आकाश में फूल ढूंढ रहा है। परफेक्शन नहीं होता, पर अगर हम नियर परफेक्शन तक भी आ जाते हैं तो बहुत बड़ी बात इसको मैं मानता हूं।
जी। एक एक और सवाल मैं कुंडू साहब से करना चाहूँगा, वो ट्रांसपोर्टेशन को लेकर के है। नितिन गडकरी जी ने भी इसमें अपनी अपना कंट्रीब्यूशन दिया है कि आम आदमी को पब्लिक ट्रांसपोर्ट अवेलेबल कराया जाए, जिसके लिए मेट्रो में प्रोविज़न किए गए हैं, दूसरी और बसेस के प्रोविज़न किए गए हैं। इसको आप किस नज़रिए से देखते हैं बजट के प्रोविजंस को जो कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट को अवेलेबल कराने के लिए किए गए?
सूर्यकांत जी, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बढ़ा है, उसमें लार्ज इन्वेस्टमेंट जो है ट्रांसपोर्ट पर है।
जी,
रोड ट्रा, रोड ट्रांसपोर्ट है, उन्होंने बड़े बड़े हाईवेज बनेंगे कनेक्टिंग बिग सिटीज़, और शहरों के अंदर भी, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ के अंदर भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर जोर दिया गया है।
कनेक्टिविटी भी इसी में है।
मुझे लगता है ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन एक सवाल मेरे दिमाग में उठ रहा है कि जब बड़े बड़े हाईवेज बनते हैं, सुपर एक्सप्रेस वेज बनते हैं, वो बड़े बड़े शहरों को जोड़ती है, छोटे से रीजनल कनेक्टिविटी की ज़रूरत है। इन हाईवेज के साथ में अगर रूरल रोड्स का भी लिंकअप करें तो क्या होगा कि बड़े शहरों के जो मार्केट के साथ में छोटे शहर के मार्केट और गांव के मार्केट जुड़ पाएंगे।
जी। जी।
मैं इसलिए कह रहा हूं कि 2011 के जनगणना मर्दुमशुमारी से ये पता चलता है कि करीब साढ़े तीन हज़ार नए छोटे शहर बने और इन छोटे शहरों की हालत स्लम से भी बदतर है।
जी।
ये रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया ने कहा है। मुझे लगता है कि ये जो ट्रांसपोर्ट का इन्वेस्टमेंट है वो तो मुझे लगता है सही है, एडिक्वेट है, लेकिन उसके साथ में जो रीजनल इकोनॉमी के जोड़ने के लिए जो लिंकेजेस चाहिए उसको अगर कर पाए तो निश्चित रूप से जो फार्मर्स हैं उनको नेशनल मार्केट और ग्लोबल मार्केट से जुड़ने में मदद मिलेगी।
जी, आप इसमें कुछ कहना चाहें?
आ, हाँ, मैं इसमें कुंडू साहब ने बहुत अच्छी बात ये उठाई है और और कुंडू साहब मैं अपना व्यक्तिगत एक्सपीरियंस इसमें शेयर करना चाहूँगा।
जी
मैं बहुत ग्रामीण इलाकों में अपनी गाड़ी लेके कई दफ़े निकल जाता हूँ, कई बार काम से, कई दफ़े ऐसे ही देखने के लिए। एक अर्थशास्त्री होने के नाते मैं जब तक ज़मीन से नहीं जुड़ता मुझे लगता है कि अर्थशास्त्र पूरा नहीं होता है।
बिल्कुल।
मैंने देखा कि ग्राम प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना जो है उसके अंतर्गत अभी गांव में पहले के मुकाबले आपको अगर कभी वक्त मिले तो आप जाके देखिएगा, अब जो सड़कें हैं पहले के मुकाबले, मतलब इन्होंने जो हाईवेज बनाए हैं वो तो है ही है, हाईवेज को जो जोड़ा है एक शहर को, और एक आर आर टी एस एक नई चीज शुरू करी है।
जी।
आप अगर दिल्ली से मेरठ जाएंगे कभी तो आप देखेंगे सड़क के बीच में एक बन रही है, तो लोग सोचते हैं मेट्रो, ये मेट्रो नहीं है, वो regional road regional rail transport service जो कि आपको यूरोप में देखने को मिलती है, वो पहली आर आर टी एस इस देश की 27 शहरों में आज मेट्रो चल रही है।
जी। जी हाँ। जी।
आ, करीब 702 किलोमीटर की मेट्रो ऑलरेडी हो चुकी है, 1016 किलोमीटर की और अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो मैं समझता हूं देश को, किसी भी देश को जोड़ने के लिए, और एक अर्थशास्त्र में सिद्धांत होता है, हम लोग पढ़ते पढ़ाते भी हैं, एक रुपया सड़कों पर खर्च किया गया उसका आठ गुना मल्टीप्लायर इफेक्ट होता है।
जी।
कैसे वो कनेक्टिविटी बढ़ाता है, बच्चे स्कूल जाते हैं, वहां से ट्रक चलते हैं, बिजनेस चलता है, फैमिलीज की कनेक्टिविटी बढ़ जाती है, वहां पर ट्रक गाड़ियां आनी जानी शुरू हो जाती हैं, आठ गुना उसका फायदा होता है। तो मैं समझता हूं जो साढ़े पांच लाख करोड़ का बुनियादी ढांचे पर वजीर ख़जाना ने एलोकेट किया है, मुझे लगता है उसका आप आप उसका इफेक्ट देखना शुरू होंगे।
जी।
और जिस रोजगार की हम बार बार बात करते हैं, मुझे लग रहा है रोजगार को पैदा करने का सबसे कारगर तरीका, सबसे अच्छा तरीका यह है कि सरकार पहल करे खर्च करने की।
तरीका, बिल्कुल जी हाँ। अच्छा, यहीं से मैं आपको आगे ले चलता हूँ। इसी के ट्रांसपोर्टेशन में ही एक स्वैच्छिक स्क्रैप पॉलिसी आई है, वॉलेंट्री स्क्रैप पॉलिसी, जो आपके एनवायरनमेंट को भी एड्रेस करती है, आपकी ट्रांसपोर्टेशन को भी एड्रेस करती है। आप उसमें डॉक्टर कुंडू क्या कहना चाहेंगे?
मुझे लगता है ये जो पर्सनली खुद ही निश्चय करें कि हम गाड़ी को स्क्रैप करेंगे, उसके लिए थोड़ा सा लेजिस्लेटिव कंट्रोल अभी लाया जाएगा, चेकिंग किया जाएगा।
जी।
मुझे लगता है ये सही कदम है कि क्योंकि शहरों में जो पोल्यूशन का लेवल इतना बढ़ गया है उसको निश्चित रूप से कंट्रोल करना चाहिए।
जी।
लेकिन मुझे लगता है जो स्क्रैपिंग का जो वैल्यू है, अगर मिडिल क्लास को उससे थोड़ा मिल सके, ये प्राइवेट सेक्टर पर पूरी तरह छोड़ दें तो उनका स्क्रैप वैल्यू कुछ भी नहीं मिलेगा, उस पर थोड़ी सी अगर नियंत्रण हो तो अच्छी बात होगी।
जी। जी।
एक और बात मैं कहना चाहूँगा, आपको पता है दिल्ली मुंबई का एक मैसिव ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर बना है।
जी हाँ।
एक वर्ल्ड बैंक का स्टडी है, वो कहते हैं कि अगर थोड़ी सी रीजनल कनेक्टिविटी बढ़ाई जाए इस हाईवे के साथ में, जो मल्टीप्लायर इफेक्ट के बाद जो कोहली साहब ने किया वो कम से कम नो सेवेंटी परसेंट बढ़ सकता है।
जी।
थोड़ी सी मुझे लगता है कि इन्वेस्टमेंट तो सही है, लेकिन रीजनल कनेक्टिविटी पर थोड़ा एम्फेसिस देना जरूरी है टू सी that कि फार्मिंग कम्युनिटी जो है और छोटे शहरों के जो लोग हैं वो भी नेशनल मार्केट से कनेक्ट हो सके। ये मेरी
जी, कि अभी नितिन गडकरी जी से भी बात हो रही थी और उनका कहना ये था कि ये जो स्क्रैपिंग पॉलिसी है इसमें हम जो आदमी स्क्रैप करेगा उसको हम कहीं ना कहीं मोटिवेशनल फैक्टर्स उसमें
एग्जैक्टली,
इंसेंटिव देंगे, इंसेंटिव।
डालेंगे, कहीं ना कहीं मैन्युफैक्चरर को एक सर्टिफिकेट दिखा करके भी वो आदमी कुछ फ़ायदा लेगा, कुछ स्क्रैपिंग वैल्यू मिलेगा।
बिल्कुल सही कह रहे हैं,
तो ऐसा नहीं कि जो जो हम अखबार बेचते हैं या कोई और चीज़ कबाड़ में बेचते हैं, ये नीति उससे हट करके होगी।
जी हाँ बिल्कुल। देखिए, अगर आप आ, मेरी गाड़ी अगर 20 साल पुरानी है और मैं उस गाड़ी को अपनी मर्जी से स्क्रैपेज पॉलिसी के अंतर्गत डालना चाहता हूं, तो मुझे उसके लिए कुछ इंसेंटिव चाहिए।
जी। जी। जी।
या तो आप एनफोर्समेंट लाइए, जिसकी कुंडू साहब बात कर रहे हैं कि आप उसके लिए लेजिस्लेशन लाइए, पर क्योंकि वॉलंटरी है तो आप मुझे हो सकता है मुझे अगली गाड़ी खरीदने पर कोई इंसेंटिव मिले वहां पर।
बिल्कुल सही।
और जो देखिए, जो हेल्थ सेक्टर की जिसकी हम शुरू में बात कर रहे थे, उस हेल्थ सेक्टर में तीन उसके स्तंभ रखे गए हैं, पिलर्स।
जी।
पहला है प्रिवेंटिव, फिर है क्यूरेटिव, फिर है वेलबींग।
क्यूरेटिव, जी हाँ।
तो आप ये, क्योंकि पुरानी गाड़ियां पोल्यूशन करती हैं, धुआं ज़्यादा फेंकती हैं, मुझे लग रहा है वातावरण को प्रदूषित करती हैं, मुझे लग रहा है उसी के अंतर्गत ये स्क्रैपेज पॉलिसी, और ज़रूर ही अगर पॉलिसी आई है कि कमर्शियल व्हीकल्स 15 साल और प्राइवेट व्हीकल्स 20 साल, तो इसमें ज़रूर ही अभी उसकी फाइन प्रिंट में जो जो पॉलिसी लॉन्च होगी ज़रूर ही कुछ ना कुछ होगा कि आप पुरानी गाड़ी बेचिए, आपको नई गाड़ी में लुभावनापन दिखाई देने लग जाएगा और इस गाड़ी को अब विदा करने के लिए आपको कुछ ना कुछ इनाम जरूर दिया जाएगा।
जी। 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 जी, आप दोनों हमारे स्टूडियो में आए, आपने बजट पर बेबाक चर्चा की, इसके लिए आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया।
हमारी ये कोशिश रहती है पैसा बोलता में, और हमारा मोटिव भी है, हमारा बेसिक ऑब्जेक्टिव है कि आपको पैसे की समझ बताएं, पैसा कैसे खर्च करें, कहाँ इन्वेस्ट करें, कब इन्वेस्ट करें, बजट को कैसे समझें और बजट में से अपनी चीज़ों को कैसे निकालें, अपने फ़ायदे को कैसे निकालें, अपनी ऑप्टिमिस्ट जो एक अंदाज़ है उसको कैसे रखें। इसी में, इसी कड़ी में ये हमने बजट का एक स्पेशल एपिसोड किया। पैसा बोलता है कि इस कड़ी में बस इतना ही। आप अपनी राय और सजेशंस हमें D D Urdu specials at Gmail dot com पर भेज सकते हैं। इसी के साथ हमारी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। आदाब।